नमस्ते जी, आज का वैदिक विचार, वैदिक राष्ट्र की प्रस्तुति आप देख रहे हैं वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल पर आज का वैदिक विचार। हम अपने जीवन में बिना आत्मविश्वास के यदि कोई कार्य करते हैं तो सफल नहीं होता है। संसार के अंदर सबसे यदि कोई सबसे बड़ी कोई पूंजी है व्यक्ति की तो वह है आत्मविश्वास। इसलिए वेद की आज की उक्ति कहती है, अयम में हस्तो, अयम में हस्तो भगवान, अयम में भगवत्तरः। अयम में हस्तो भगवान, अयम में भगवत्तरः। यह अथर्ववेद के चौथे कांड के तेरहवें सूक्त के छठे मंत्र से लिया गया है। बहुत विशेष बात कही गई है। लोग ज्योतिषियों के पास में, फलित ज्योतिष के पास में आके कहते हैं कि हे पंडित जी, मेरे हाथ में क्या है दिखाओ तो सही। जब ऋषि दयानंद के पास में एक व्यक्ति गया तो ऋषि दयानंद ने कहा इसमें हाथ में क्या है, हड्डी है, मांस है, त्वचा है, खून है, और क्या है, कुछ भी नहीं है। याद रखो, फलित ज्योतिष में कुछ भी नहीं है, सब व्यर्थ की बातें हैं। पर वेद का मंत्र कहता है इस हाथ में क्या है, तो कहा मेरा ये जो हाथ है ऐश्वर्य युक्त है। अयम में हस्तो भगवान, भगवान का अर्थ यहाँ ऐश्वर्य है। मेरा जो हाथ है वो ऐश्वर्य युक्त है। और क्या कहा, अयम में भगवत्तरः, और ये जो दूसरा हाथ है वह उससे भी अधिक शक्तिशाली है और चमत्कार पूर्ण है, अर्थात परम ऐश्वर्यशाली है। बंधुओं, हमारे जीवन में जब आत्मविश्वास आ जाता है तो हम बड़े से बड़े कार्य को भी बड़े आसानी से कर जाते हैं। इसलिए एमर्सन नाम का एक पाश्चात्य व्यक्ति रहा, उसने लिखा है, self is the first secret of the success, self trust is the first secret of success. आत्मविश्वास सफलता का जो मुख्य बिंदु है, मुख्य पड़ाव है, मुख्य रहस्य है। आत्मविश्वास सफलता का सबसे बड़ा सूत्र है। ऋग्वेद के एक मंत्र में कहा गया है कि ना ना मृत्यवे अवतस्थे कदाचन, मैं तो मृत्यु के पंजे के नीचे भी अपने को हारा हुआ नहीं मानता हूं। कितनी बड़ी बात कह दी बंधुओं। वेद हमको बार बार यह संदेश देता है कि हमारे जीवन के अंदर आत्मविश्वास भरा हुआ होना चाहिए। जिस व्यक्ति के अंदर आत्मविश्वास नहीं होता है, याद रखना वह छोटे से छोटे कार्य के अंदर भी परेशान हो जाता है, वह दुखी हो जाता है। मुझे वह घटना याद आती है, स्वामी श्रद्धानंद का ईश्वर के प्रति आत्मविश्वास। कहते हैं एक बार भोजन की व्यवस्था नहीं हो पाई, भोजन की व्यवस्था के लिए सामग्री नहीं थी, भोजन नहीं बना, पर पाचक आया, कहने लगे महाराज भोजन की व्यवस्था नहीं है, क्या करें? कहा कोई बात नहीं। जब भोजन का जो समय था उस समय पहली घंटी बजा दी। लोग आश्चर्य में थे, स्वामी जी कुछ भोजन है नहीं। स्वामी जी ने कहा कोई बात नहीं। जब दूसरी घंटी जब भोजन की हुई, उस समय ही कोई एक व्यक्ति, एक सेठ जिसके यहाँ भोजन बचा था या जो भी बात हुई होगी, वह तांगे से आता है और वह भोजन देता हुआ है। स्वामी जी वहाँ बाहर खड़े रहते हैं, देखते हैं स्वामी जी। स्वामी जी कहते हैं कि वाह प्रभु, तेरी विशेष विचित्र लीला है। ऐसा स्वामी श्रद्धानंद का आत्मविश्वास था और सब बच्चों ने वो भोजन कर दिया। इसलिए बंधुओं याद रखना, हमारे जीवन के अंदर आत्मविश्वास बहुत आवश्यक है। हनुमान के जीवन में आता है, वह कहते हैं स्वामीन क्या मैं पाताल से अमृत को ले आऊं, या चंद्रमा को निचोड़कर अमृत ले आऊं, या प्रचंड किरणने वाले सूर्य को ही रोक दूं, या पाशधारी यमराज को ही चूर चूर कर दूं। इस प्रकार से हनुमान की शक्ति आत्मविश्वास में छिपी हुई थी। इसलिए आओ बंधुओं, हम अपने जीवन के अंदर और विशेषकर विद्यार्थियों के अंदर जो आजकल आत्महीनता आती जा रही है, आत्मविश्वास जिनका डगमगा रहा है, वह इस वेद के संदेश को पढ़ें कि मेरे हाथ में परम ऐश्वर्यशाली है और दूसरे हाथ में चमत्कार है। अरे मैं तो मृत्यु के पंजे के नीचे भी आ जाऊं तो भी मैं हारा हुआ नहीं मानता हूं। किसी कवि ने कुछ पंक्तियां लिखी हैं, दांत न थे तब दूध दियो, दांत न थे तब दूध दियो, अब दांत दिए तो का अन्न ना दे ही। अरे जब दांत नहीं थे तो दूध दिया और अब दांत दिए तो क्या अन्न नहीं देगा। जीव बसे जल में, जीव बसे जल में थल में, सबकी सुधि ले सो तेरी भी ले। क्या जी क्या बड़ी बात है। जीव बसे जल में थल में, अर्थात जीव संसार में सब जगह बसे हुए हैं और जब उनकी सुध ले रहा है तो तेरी भी सुध लेगा। मुझे एक योगी के आत्मचरित में कहानी याद आती है, जब किसी ने महात्मा जी से कहा कि क्या परमात्मा सबकी सुध लेता है, तो कहने लगा हाँ लेता है। पता नहीं अचानक जब वो भोजन बना रहे थे कुछ बंधु महात्मा जी के साथ में, तो क्या देखते हैं कि जो रोटी बन रही थी वो पत्थर के ऊपर बना रहे थे, कोई तवा नहीं था, साधन नहीं थे जंगल में। जब बनाते देखते हैं बीच में से कहीं से कच्ची रह रही है। बार बार सोचते हैं यह रोटी बीच में तो अधिक अग्नि जा रही है, फिर क्यों कच्ची रह गई? तो सोचने लगते हैं, तो कहा चलो उसको फोड़ते हैं। आश्चर्य होता है कि उसके अंदर एक जीव था, कीड़ा था। वाह रे वाह परमात्मा। तो महात्मा कहते हैं कि देखो इस पत्थर के अंदर इस कीड़े को वो परमात्मा भोजन दे रहा है। निश्चित रूप से हमें अपना एक आत्मविश्वास उस परमात्मा के प्रति होना चाहिए, अपने प्रति होना चाहिए। इसलिए कहा दांत न थे तब दूध दियो, अब दांत दिए तो का अन्न ना देही। जीव बसे जल में थल में सबकी सुधि ले, सो तेरी भी ले। काय को सोच करे मन मूरख सोच करे, कुछ हाथ न एही। जान को देत जान को देत अजान को देत, जहान को देत सो तो को ना देही। बंधुओं, निश्चित रूप से हम अपने जीवन के अंदर आत्मविश्वास को लाएं और आत्मविश्वास ही परम सफलता है। परंतु वेद का यह जो मंत्र कहता है अयम में हस्तो भगवान अयम में भगवत्तरः, इसका मतलब यह नहीं है कि केवल हाथ पे हाथ धरे बैठे, नहीं, मेरा जो हाथ है ऐश्वर्य युक्त है, अर्थात इससे हम कर्म करें और निश्चित हमारी विजय होगी। आओ, अब हम सुन रहे थे इस समय आज का वैदिक विचार बड़ा महत्वपूर्ण है हमारे विद्यार्थियों के लिए, हमारे लिए भी। हम अपने आत्मविश्वास से डगमगाए नहीं, परमात्मा आपके साथ में है। पर याद रखिए, हमारे कर्म हमारे साथ में है, हम कर्म करने से पीछे न हटें। और हमारा एक संकल्प होता है कि हे परमात्मा, मैं तो मृत्यु के पंजे के नीचे भी आ जाऊंगा तो भी हार नहीं मानता हूँ, हार नहीं समझता हूँ। ऐसे व्यक्ति ही जीवन में, संसार में संकल्पों को पूरा करते हैं। आओ हम आज के वैदिक विचार से सीख लें कि हम आत्मविश्वास से हमारा डगमगाए नहीं, हम अपने आत्मविश्वास को और अधिक दृढ़ करें। परमात्मा के प्रति आत्मविश्वास, हमारे प्रति आत्मविश्वास निश्चित रूप से बढ़ाते रहें, संकल्प लें। आप इसी प्रकार से वैदिक संदेशों को, वैदिक विचारों को सुनने के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। आप वेद के संदेशों को घर घर तक पहुंचाते रहिए। ओम शांति शांति शांति।